इन दिनों मोदी की गारंटी की बड़ी चर्चा हो रही है। कभी जनता को मिलने वाली सरकारी लाभ को फ्री के रेवड़ियां कहने वाली मोदी सरकार अब मोदी की गारंटियों का जोर शोर से प्रचार कर रही है। ऐसी ही एक गारंटी हाल ही के दिनों में राजस्थान के लोगों के लिए प्रचारित की गई थी। कांग्रेस सरकार के पाँच सौ रुपए में सिलेंडर देने पर भाजपा ने वादा किया कि अगर सरकार बनती है तो 450 रुपए में सिलेंडर देंगे, लेकिन चुनाव जीतने के बाद ये गारंटी अब भुला दी गई है। ये चुनावी जुमले की लिस्ट में शामिल कर दी गई है। मतलब फिर एक बार कैसे बीजेपी ने लोगों से झूठ बोला है। चुनाव से पहले खूब वादे, लेकिन फिर अपने वादों से मुकर गई। दरअसल राजस्थान विधानसभा चुनाव से पहले बीजेपी लोगों के सामने अपना मैनिफेस्टो लेकर आई थी, जिसमें चुनाव जीतने के बाद लोगों को कई गारंटियां देने की बात भी कही गई थी, जिसमें से एक थी कि राजस्थान में अगर भाजपा आती है तो यहाँ पर लोगों को 450 रुपए का सिलेंडर दिया जाएगा। भाजपा तो राजस्थान में चुनाव जीत गई, मगर वो जो उसने अब वादे किए थे वो उससे मुकर गई। उसने साफ-साफ कह दिया कि राजस्थान में 450 रुपए में LPG Cylinder देने का सरकार का कोई इरादा नहीं है। मतलब जो वादे भाजपा ने लोगों से किए थे उन्हें पूरा करने का भी भाजपा का कोई इरादा नहीं है। मतलब नई सरकार आने के बाद भी राजस्थान की जनता को महंगाई से कोई राहत नहीं मिलने वाली। संसद में फिलहाल शीतकालीन सत्र चल रहा है। इसी के दौरान सरकार ने rajyasabha में अपने वादे से मुकरते हुए कह दिया कि राजस्थान में 450 रुपए में LPG Cylinder देने का उसका कोई इरादा है ही नहीं। तो दोस्तों, अब आप खुद ही देख सकते हैं कि कैसे चुनाव से पहले बीजेपी लोगों से वादे करती है, लेकिन जीतते ही अपने इरादे बदल लेती है। असल में यही तो काम है बीजेपी का कि पहले वादे करो और फिर चुनावी जुमले कह दो। इससे पहले भी वो बोल चुकी है कि हर बैंक में 15 लाख रुपए आएंगे, लेकिन ऐसा हुआ नहीं हुआ। इसे भी चुनावी Jumla बताकर अपने झूठे वादों की लिस्ट में शामिल कर दिया गया। और अब फिर एक बार बीजेपी ने अपनी पुरानी परंपरा को दोहराया है। फिर एक बार लोगों से वादे किए गए, चुनावी गारंटियां बताई गई, लेकिन लोगों के लिए कुछ हुआ? कुछ भी नहीं हुआ। क्योंकि सरकार की अब आदत हो गई है कि पहले लोगों को रिझाए और फिर वादे करे और उसके बाद वादे करने के बाद उनसे मुकर जाए। खैर दोस्तों, आप लोगों को क्या लगता है, क्या बीजेपी का काम ही हो गया है झूठ बोलना? क्या वो बस लोगों को रिझाने के लिए ही ऐसे हथकंडे अपनाती है कि पहले वादे करो फिर मुकर जाओ? आप लोगों को क्या लगता है इस मुद्दे पर? हमें अपनी राय जरूर दें और बाकी तमाम खबरों को देखने के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ।